बाई आज की वीडियोगे हम compare करने वाले हैं Mediatek Helio G70 processor को Mediatek के Helio G90 processor के साथ में अब बाई G70 processor और G90 processor का कोई comparison बनता नहीं है क्योंकि G90 जो processor वो top level का processor है यानि कि G90T के नीचे या था और G70 जो है वो G series का first बाला processor है लेकिन क्यों इस चीज़ को हम compare कर रहे हैं हम यहाँ पर यह देखेंगे कि G70 से G90 बैटर तो है लेकिन क्यों बैटर है कहां बैटर है और कितना बैटर है यह सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम discuss करेंगे G70 की performance काफी अच्छी आपको देखने को मिलती है रियल्मी C3 के अंदर आपने देखा है भाई काफी तगड़ी performance मिलती है और G90 किस phone में आया है यह तो भाई बता नहीं है लेकिन specifications के इसाफ से और G90 की performance देखके भाई G90 से भी बात भाई जो expectations है वो काफी जाता है तो इस वीडियो के अंदर देखते हैं भाई दोनों प्रोसेसर में कितना difference है और क्यों difference है फड़ा बिट से comparison को start कर लेते हैं मेरा नाव है याश और ProTech के लिए चैनल नापका स्वागत है स्टार्ट करते हैं launch date से Mediatek Helio G70 launch हुआ था 13 जन्वरी 2020 को महीं पर Mediatek Helio G90 launch हुआ था 30 जुलाई 2019 को यानि launch date के हिसाब से देखा जाए तो G70 एक latest processor है CPU और CPU clock speed के अगर बात करी जाए तो दोनों प्रोसेसर के अंदर आपको dual cluster architecture देखने को मिलता है दोनों प्रोसेसर में आपको 2 प्लस 6 की big little approach देखने को मिलेगी पहले बात करें अगर Mediatek Helio G70 की तो यहाँ पर आपको दो कोर मिलता है performance के लिए जहाँ पर आपको मिलता है ARM Cortex A75 CPU clock speed आपको यहाँ पर मिल जाती है 2.0 GHz की बचे हुए जो 6 कोर हैं वहाँ पर आपको मिलता है ARM Cortex A55 CPU और यह 6 कोर आपको efficiency वाले task के लिए मिलता है और clock speed आपको यहाँ पर मिलती है 1.7 GHz की Mediatek Helio G90 के अगर बात करेंगे तो यहाँ पर 2 कोर आपको मिलता है ARM Cortex A76 CPU के साथ मैं performance वाले task के लिए और clock speed आपको मिलती है 2.0 GHz की और 6 कोर आपको यहाँ पर efficiency वाले task के लिए देखने को मिलता है ARM Cortex A55 CPU आपर देखने को मिलता है clock speed आपको मिलती है 2.0 GHz की बात करेंगे यहाँ पर performance वाले कोर की तो दोनों processor के अंदर आपको 2.0 GHz की clock speed मिलती है लेकिन G90 के अंदर आपको A76 वाले better CPU देखने को मिलता है तो यहाँ पर performance core के मामले में भाई G90 बेटर हो जाता है efficiency core की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको cores यानि CPU दोनों में same देखने को मिलते है Cortex A55 वाले लेकिन clock speed आपको बेटर मिल जाती है G90 के अंदर तो CPU और CPU clock speed के मामले में आपको अच्छा difference देखने को मिलता है दोनों processor के बीच में G90 के अंदर आपको एक better CPU मिलता है CPU fabrication process के अगर बात करें भाई यहाँ पर दोनों ही processor बने वो है 12 nanometer की fabrication process पर और यह चीज़ आपको पता है कि Mediatek के processor के साथ में heating का issue हमेशा से रहता है और वो issue इसके fabrication process के कारण होता है जो 12 nanometer की fabrication process यहाँ पर है उसके कारण processor थोड़े से heat होते है जैसा आप लोगों को सभी को पता है कि fabrication process जितनी कम होगी processor उतना ही कम heat होगा और भाई उतना ही ज़्यादा energy efficient होता है यहाँ पर बात करेंगे fabrication process के मामले में तो दोनों processor एक जैसे हैं यहाँ पर कोई भी difference आपको देखने हो नहीं मिलता है CPU architecture and cores की बात करें भाई दोनों ही processor 64 bit के octa core processor है यानि कि दोनों processor में आपको task distribution के लिए और multitasking के लिए 8 hard core मिल जाते हैं graphic processing unit यानि GPU के अगर बात करें Mediatek Helio G70 के साथ में आपको मिलता है ARM Mali G52 2EE MC 2 GPU clock speed आपको यहाँ पर मिल जाती है 825 MHz की Mediatek Helio G90 की बात करें तो यहाँ पर आपको ARM Mali G76 3EE MC 4 GPU देखने को मिलता है और clock speed आपको यहाँ पर मिलती है 720 MHz की अब यहाँ पर बात कर लिजाए G70 के अंदर आपको 2 core का GPU मिलता है G90 के अंदर आपको 4 core का GPU मिलता है दूसरी बात अगर बात कर लेंगे GPU score की तो G52 MC 2 को मिलते हैं लगबग 81.6 points वहाँ पर G90 के साथ में आने वाले G76 MC 4 GPU को मिलते हैं लगबग 98.4 points तो यहाँ पर अच्छा कासा difference आपको देखने को मिल जाता है यानि gaming की performance के अंदर आपको ठीक ठाक difference दोनों प्रोसेजर के बीच में देखने को मिलेगा और G90 के अंदर आपको gaming की better performance देखने को मिलेगी बात करें RAM सपोर्ट की दोनों प्रोसेजर के साथ में आपको dual channel LPDDR 4X RAM का सपोर्ट मिलता है maximum RAM size की बात करेंगे तो G70 के साथ में आपको maximum 8 GB तक की RAM देखने को मिल सकती है G90 के साथ में आपको 10 GB तक की RAM देखने को मिल सकती है लेकिन जो RAM size है वो ज्यादा matter नहीं करता है जो चीज matter करती है वो होती है RAM frequency यहाँ पर G70 के साथ में आपको 800 MHz की RAM frequency देखने को मिलती है Mediatek Helio G90 के साथ में आपको 2133 MHz की RAM frequency देखने को मिलती है तो भाई RAM support के मामले में भी आपको अच्छा difference देखने को मिल जाता है G90 के अंदर आपको better RAM support देखने को मिलता है storage support की बात करें Mediatek Helio G70 के अंदर आपको EMMC 5.1 वाली storage का support मिलता है G90 के साथ में आपको EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों type की storage का support देखने को मिल जाता है तो भाई G70 के साथ में जो phone आते हैं जैसा की Realme C3 की बात करें तो वहाँ पर ये चीज आपको बीना देखे पता हो जाएगी कि यहाँ पर आपको EMMC 5.1 वाली storage का support ही मिलेगा लेकिन अगर कोई phone G90 processor के साथ में आता है तो वहाँ पर ये चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि वहाँ पर आपको कौन सी storage का support देखने को मिलता है अगर UFS 2.1 वाली storage मिलती है तो read-write की speed आपको वहाँ पर better मिलेगी storage support की बात करेंगे तो यहाँ पर अच्छा कासा difference आपको देखने को मिलता है G90 के अंदर आपको better storage support मिलता है camera support की बात करते है Mediatek Helio G70 के साथ में आपको 16MP का dual camera setup देखने को मिल सकता है या फिर 48MP तक का आपको single camera देखने को मिल सकता है Mediatek Helio G90 के बात करें तो यहाँ पर आपको 48MP तक का single camera यहाँ पर भी आपको मिल जाता है लेकिन dual camera में आपको थोड़ा सा better support मिलता है यहाँ पर आपको 24MP 16MP का dual camera setup देखने को मिल सकता है तो camera support के मामले में बात करेंगे तो थोड़ा सा difference आपको देखने को मिलता है G90 processor थोड़ा सा better है camera support के मामले में वीडियो के आपचर resolution की बात करते है Mediatek Helio G70 के साथ में आपको up to 2K video का recording option मिलता है यहाँ पर आप 1440 pixels वाले 2K QHD video आप record कर सकते है 30fps और full HD video की बात करें यहनि FHD plus video 1080 pixels पर आप record कर सकते है 60fps Mediatek Helio G90 के साथ में आपको up to 4K video recording का option मिलता है 2160 pixels वाले 4K ultra HD video आप record कर सकते है 30fps 1080 pixels यहनि full HD plus video आप record कर सकते है 120fps और HD plus video की बात करें 720 pixels पर आप record कर सकते है 240fps और भाई उसको आप हलका full का slow motion में भी convert कर सकते है तो video capture resolution के मामले में भी G90 के अंदर आपको better support देखने को मिलता है display support के अगर बात करें दोनों processor के साथ में आपको full HD plus display का support मिलता है 1080 by 25 20 pixels के resolution देखने को मिल जाता है तो display support के मामले में यहाँ पर आपको दोनों processor में कोई भी difference देखने को नहीं मिलता है बात करें LTE modem की media tech helio G70 के अंदर आपको integrated 4G LTE modem देखने को मिलता है downlink के लिए यहाँ पर आपको cat 7 modem देखने को मिलेगा और download speed यहाँ पर आपको मिल जाती है 300 Mbps की uplink के लिए यहाँ पर आपको cat 13 modem मिलता है और upload speed आपको मिल जाती है 1500 Mbps की बात करेंगे media tech helio G90 की यहाँ पर भी आपको integrated 4G LTE modem देखने को मिलता है downlink के लिए यहाँ पर आपको cat 12 modem मिलता है और download speed आपको मिलती है 600 Mbps की uplink के लिए यहाँ पर आपको 1500 Mbps की speed मिल जाती है upload की और यहाँ पर जो modem मिलता है वो मिलता है cat 13 modem तो NT modem के मामले में भी media tech helio G90 एक better processor है क्योंकि यहाँ पर आपको better download speed देखने को मिलती है बात करें Antutu scores की media tech helio G70 को मिलते हैं approximately 1,94,170 point पर media tech helio G90 को मिलते हैं लगबग 2,22,282 point तो अच्छा कासा difference आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है G90 के अंदर आपको better performance मिल जाईगी और Antutu के हिसाब से भी भाई G90 एक better processor है बात करें Geekbench score की media tech helio G70 का Geekbench score तो अभी तक मुझे नहीं मिला है ऐसा नहीं बोलूँगा भाई कि declare गी नहीं हुआ है मैंने उसके लिए थोड़ी search नहीं करी है अभी जैसे ही मेरे को पता पढ़ते हैं मैं अपने Instagram account पर update कर दूँगा भाई अगर आपने मुझे Instagram पर अभी तक follow नहीं किया है तो फटा फट से follow कर लो मेरा Instagram handle आपको screen के उपर दिख रहा होगा media tech helio G90 के अगर बात करेंगे तो यहाँ पर single core में मिलते हैं 2408 point अच्छे point यहाँ पर G90 को देखने के लिए मिल जाते और Geekbench के इसाब से G90 से आपको काफी अच्छी परफॉर्मस मिलेगी तो यह था comparison mediatek helio G70 processor का mediatek के helio G90 processor के साथ में सबसे पहले बात करें CPU की जो G90 के CPU और G70 के CPU वहाँ बहुत ज्यादा बड़ा difference आपको देखने को नहीն मिलता है ठीक ठाग difference आपको यहाँ पर देखने को मिलता है G90 के अदर आपको latest वाला CPU देखने को मिलता है तो CPU के मामले में आपको ठीक ठाक सा difference मिलता है GPU के मामले में आपको अच्छा difference मिलता है यानि कि तक्रीबन 17 point GPU score में difference है और यह difference काफी बढ़ा होता है तो G90 के अंदर आपको काफी अच्छा GPU मिल जाता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है भाई कि G70 के अंदर आपको खराब GPU मिलता है उसके अंदर आपको काफी अच्छा GPU मिलता है जिस price point पर वो processor आपको देखने को मिलता है उसके इसाम से काफी अच्छा GPU उसके अंदर देखने को मिलता है तो यह सारे जो expect है यहाँ पर थोड़ा सा better लगता है G90 processor आप मेरे को comment करके बताना भाई के price point के हिसाब से एक तरफ G70 है जो budget segment का entry level segment का processor है और एक G90 है जो mid range वाले phone में आपको देखने को मिलता है तो इसके हिसाब से जो budget segment है उसके हिसाब से किस processor में ज्यादा better specification मिलती है आपको comment करके मैं कुछ जरूर से बताना वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को like करना आपके दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को subscribe नहीं गया तो चैनल को subscribe कर लेना आपके लाइक लगा देना वाल वाल option से लेट कर लेना ताकि मैंने वीडियो को नोटिफिकेशन पहुंचेंगे आपको तुरंसे मैं मिलू हूँ आपसे एक लिए वीडियो में तब तक के लिए बाबाई